नमस्कार दोस्तों, छत्तीसगढ़ के बस्तर में बीजापुर में शनिवार देर शाम जो घटना हुई है, नक्सली हिंसा की, हमले की, इसने 2013 की उस वारदात को ताज़ा कर दिया है जिसमें कई कांग्रेस के नेता मारे गए थे। उनमें विद्याचरण शुक्ल भी थे। ये करीब करीब वैसी ही वारदात है और इस वारदात ने एक बार फिर सोचने के लिए मजबूर कर दिया है कि जिस नक्सली हिंसा को हम लोग ख़त्म हो गया चैप्टर मान करके और आंखें फेर लेते हैं, क्या वो वास्तव में समाप्ति की तरफ है या जब जब इस तरह की शांति दिखाई पड़ती है तब वो अगली किसी बड़ी वारदात की तैयारी कर रहे होते हैं। और ये हमला ऐसे समय हुआ है जब नक्सली गुटों के साथ शांति वार्ता की तैयारियां हो रही थी। नक्सली गुटों की तरफ से कुछ प्रस्ताव, कुछ शर्तें आप कह सकते हैं कि वो सरकार के सामने रखी जा रही थी और इस वारदात ने एक बार फिर पूरी सुरक्षा नीति को लेकर के और जो हमारी तैयारियां हैं और जो हमारे ऑपरेशन में लगे हुए अधिकारी हैं उनकी जो रणनीतिक चूक है उस पर नए सिरे से विचार करने के लिए और सोचने के लिए भी बाध्य कर दिया है। इस वारदात में अभी तक हमारे 24 जवानों की शहादत की सूचना मिल रही है और 21 के बारे में ये जानकारी है कि वो कहाँ हैं, इसका पता नहीं चल रहा है। 24 ये और 21 वो, ये एक आशंका व्यक्त की जा रही है कि कहीं शहादत देने वालों की संख्या 40 के पार ना पहुंच जाए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस घटना पर गहरा अफसोस जाहिर किया है, उनके परिवारों के साथ एकजुटता प्रदर्शित की है। गृह मंत्री अमित शाह की तीन रैलियां थी, एक रैली संबोधित करके उन्होंने बाकी की दो रैलियां रद्द कर दी हैं, दिल्ली लौट रहे हैं। जो डीजी हैं सीआरपीएफ के, जो दूसरे अधिकारी हैं, उनको मौके पर रवाना किया गया है। लेकिन सबसे दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति क्या है? सबसे दुर्भाग्यपूर्ण बात यह है कि जिस पार्टी की छत्तीसगढ़ में सरकार है, यानी कांग्रेस, उस कांग्रेस के नेता ही गैर जिम्मेदाराना बयान दे रहे हैं। और यह तब है जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस पर बयान दिया है, इसकी निंदा की है, पर जिन जो जवान शहीद हुए हैं उनके परिवारों के प्रति हार्दिक संवेदना व्यक्त की है। गृह मंत्री दिल्ली लौट करके पूरी स्थिति पर नजर रख रहे हैं, लेकिन छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री बघेल साहब असम में अपनी पार्टी का चुनाव प्रचार कर रहे हैं और उन्होंने अपना कोई आयोजन, कोई सभा, कोई दौरा रद्द नहीं किया है। एक इनके प्रमोद आचार्य हैं जो प्रियंका वाड्रा की चापलूसी करते रहते हैं। करीब करीब हर दूसरे तीसरे दिन प्रियंका वाड्रा की प्रशस्ति में उनका कोई ना कोई बयान आता है और उन्होंने क्या बयान जारी किया है चार बजकर उन्नीस मिनट पर। उन्होंने कहा है कि 22 जवानों की शहादत हो गई और हमारे बहादुर प्रधानमंत्री 2 मई दीदी गई के नारे लगाते हुए घूम रहे हैं। हालांकि इस पर बहुत सारे लोगों की तीखी प्रतिक्रियाएं आई हैं और कई लोगों ने तो सवाल खड़े किए हैं कि ऐसे मौके पर प्रधानमंत्री के बारे में इस तरह की टिप्पणी करना ये शो करता है कि जिस राज्य में ये वारदात हो रही है वहां कांग्रेस की ही सरकार है, कांग्रेस के ही मुख्यमंत्री हैं, जो वारदात के बाद भी असम से वापस छत्तीसगढ़ अभी नहीं लौटे हैं, शाम को ही उनका लौटने का प्रोग्राम है और वो प्रधानमंत्री पर सवाल खड़े कर रहे हैं।
एक प्रतिक्रिया आई है कि मौलाना जी, राज्य में कांग्रेस की सरकार है, नक्सल हितैषी कांग्रेस वामपंथी हैं या इसमें मोदी जी की गलती है? ऑपरेशन क्लीन चलाने की मांग वाजपेयी जी कर रहे थे, तब कांग्रेसी वामपंथी बोले नक्सली कोई और नहीं हमारे हैं, उन पर हवाई हमला ठीक नहीं। और एक और प्रतिक्रिया है कि भारत देश में कुछ मूर्ख, पाखंडी, मक्कार, कमीने मानसिकता वाले दिवालियां हैं, संवैधानिक पद पर हैं, कानून को मानते नहीं, कानून लागू नहीं करते, न्याय नहीं होने देते, रिश्वतखोरी भ्रष्टाचार करते हैं, अच्छे सज्जन आवाज नहीं उठाते, डरपोक कायर हैं, कृपया सोशल मीडिया पर लिखें। और एक और प्रतिक्रिया कि छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की सरकार होते हुए आप मोदी जी को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं। क्या छत्तीसगढ़ में कांग्रेस सरकार सुरक्षा की नाकामी को देखते हुए इस्तीफा देगी ताकि केंद्र सरकार नक्सलियों पर पिछले कार्यकाल की तरह नकेल कस सके? बहुत सारी एक एक और प्रतिक्रिया है, ये आ, प्रेम नारायण किनवार, उन्होंने कहा कि तुम्हारा मुख्यमंत्री आसाम में काहे घूम रहा है, खुद तुम्हारी पार्टी नक्सलाइट समर्थक, हर जगह मोदी जी ही तो हैं। बहुत सारी प्रतिक्रियाएं आ रही हैं, लेकिन जो मूल सवाल इस वारदात से उठा है वो यही है कि आखिर ये वारदात हुई क्यों है? क्योंकि 20 दिन से इस पूरे क्षेत्र में बड़ी संख्या में नक्सलियों के होने की सूचना मिल रही थी और जो आईजी ऑपरेशंस हैं उनके नेतृत्व में सुरक्षा बल वहां पर मौजूद थे, मौके पर मौजूद थे, आसपास मौजूद थे, रणनीति बना रहे थे, <clears throat> घेराबंदी कर रहे थे। फिर ऐसा क्या हुआ कि 20 दिन पहले की सूचना मिलने के बावजूद इतनी बड़ी वारदात हो गई? जो अभी की सूचना वहां से आ रही, खबर के रूप में आ रही है, एक बार जरा उस पर नजर डाल लेते हैं कि ताजा अपडेट क्या है। ताजा अपडेट ये है कि नक्सली हमले में 24 जवान शहीद, घटना स्थल पर 20 के शव मिले, यहां पहुंची रेस्क्यू टीम पर भी नक्सलियों ने हमला किया। बस्तर के बीजापुर में शनिवार को नक्सलियों ने 700 जवानों को घेरकर हमला किया।
इस हमले में 24 जवान शहीद हुए हैं। इनमें कोबरा बटालियन के 9, डीआरजी के 8, एसटीएफ के 6 और एक बस्तरिया बटालियन का जवान शामिल है। इस बीच ग्राउंड जीरो का एक वीडियो सामने आया है जिसमें 20 जवानों के शव घटनास्थल पर ही दिखाई दे रहे हैं। वीडियो घटना के 24 घंटे बाद सामने आया और तब तक रेस्क्यू टीम यहां नहीं पहुंची थी। हालांकि बाद में रेस्क्यू टीम पहुंची। इस टीम पर भी नक्सलियों ने हमला कर दिया। उन्होंने आईईडी ब्लास्ट भी किया। इस हमले में एक जवान घायल भी हुआ है। 20 जवानों के शव लोकेट कर लिए गए हैं। उनको रिकवर करने के लिए केंद्रीय एजेंसियों और एयरफोर्स की मदद मांगी गई है। करीब 700 जवानों को नक्सलियों ने बीजापुर के तरेम इलाके में जोनागुड़ा पहाड़ियों के पास घेरा है। तीन घंटे मुठभेड़ चली। इसमें नौ नक्सली भी मारे गए। करीब 30 जवान घायल हुए। मुठभेड़ के बाद 21 जवान लापता हैं, यानी 24 जवानों की अब तक मृत्यु हो चुकी है, वो वीरगति को प्राप्त कर चुके हैं और 21 जवान अभी लापता हैं, जो संख्या कुल मिलाकर के 45 बैठती है। सीआरपीएफ के साथ छत्तीसगढ़ पुलिस के 15 जवान लापता हैं। जिस इलाके में मुठभेड़ हुई है वो नक्सलियों की फर्स्ट बटालियन का कार्यक्षेत्र बताया गया है। 20 दिन पहले यूएवी की तस्वीरों से यहां बड़ी संख्या में नक्सलियों की मौजूदगी की जानकारी मिली थी। सुरक्षा बलों को जोनागुड़ा की पहाड़ियों पर नक्सलियों के डेरा जमाने की सूचना मिली थी। शुक्रवार रात को ही सीआरपीएफ के कोबरा कमांडो, सीआरपीएफ बस्तारिया बटालियन और स्पेशल टास्क फोर्स के 2000 जवानों ने ऑपरेशन शुरू किया था, लेकिन शनिवार को नक्सलियों ने इनमें से 700 जवानों को घेर करके अचानक हमला बोल दिया और वो भी तीन तरफ से। <clears throat> नक्सलियों ने एक बड़े एम्बुश में जवानों को फंसा लिया और तीन ओर से फायरिंग शुरू की। मुठभेड़ सुबह दोपहर में करीब साढ़े बारह बजे शुरू हुई और शाम को साढ़े पांच बजे यानी करीब करीब पांच घंटे तक चली। इस दौरान नक्सलियों ने यूजीएनएल, रॉकेट लॉन्चर, इंसास और ए के सैंतालीस का इस्तेमाल किया। इससे पता चलता है कि नक्सलियों के पास कितने घातक हथियार रहे।
सीआरपीएफ के एडीजीपी ऑपरेशन जुल्फिकार हसमुख, केंद्र के वरिष्ठ सलाहकार और सीआरपीएफ के पूर्व डीजीपी विजय कुमार और मौजूदा आईजी ऑपरेशंस पिछले 20 दिनों से जगदलपुर, रायपुर और बीजापुर के क्षेत्रों में खुद मौजूद थे। इसके बावजूद इतनी बड़ी संख्या में जवानों का वीरगति को प्राप्त होना ऑपरेशनल प्लानिंग पर बड़े सवाल खड़े कर रहा है। और इस बीच ये भी सूचना मिल रही है कि सीआरपीएफ के डायरेक्टर जनरल कुलदीप सिंह छत्तीसगढ़ पहुंच गए हैं। उन्होंने कहा कि जवानों के बलिदान को आ, इस दौरान वे हालात का जायजा लेंगे। बीजापुर में हुए ऑपरेशन के बाद गृह मंत्रालय ने उन्हें मौके पर जाने के लिए कहा और अमित शाह ने डीजी को बीजापुर भेजने के साथ ही छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री से भी संपर्क स्थापित किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का संदेश इस सिलसिले में आ गया है। उन्होंने इतनी बड़ी संख्या में जवानों के वीर गति प्राप्त करने को बेहद दुखद बताया है। उन्होंने कहा कि जवानों के बलिदान को कभी नहीं भुलाया जा सकता। मेरी संवेदनाएं छत्तीसगढ़ में शहीद हुए जवानों के परिजनों के साथ है। वीर शहीदों के बलिदान को हम भूलेंगे नहीं। घायलों के शीघ्र स्वस्थ होने की भी उन्होंने कामना की है। और अभी कुछ ही दिन पहले 23 मार्च को भी एक नक्सली हमला हुआ था, जिसमें पांच जवान वीरगति को प्राप्त हुए थे। छत्तीसगढ़ में 10 दिन के अंदर ये दूसरा नक्सली हमला है। इससे पहले 23 मार्च को हुए हमले में भी पांच जवान शहीद हुए थे। ये हमला नक्सलियों ने नारायणपुर में ई आईईडी ब्लास्ट के जरिए किया था। तरेम थाने से सीआरपीएफ, डीआरजी, जिला पुलिस बल और कोबरा बटालियन के जवान संयुक्त रूप से सर्चिंग पर निकले थे और इसी दौरान सिलगेर के जंगल में घात लगाए नक्सलियों ने उन पर हमला कर दिया था। इस पर जवानों की ओर से भी जवाबी कार्रवाई की गई थी। और जिस बात की चर्चा मैं शुरू में कर रहा था कि नक्सलियों ने 17 मार्च को शांति वार्ता का प्रस्ताव सरकार के सामने रखा था। नक्सलियों ने विज्ञप्ति जारी करके कहा था कि वे जनता की भलाई के लिए छत्तीसगढ़ सरकार से बातचीत करने के लिए तैयार हैं। उन्होंने बातचीत के लिए तीन शर्तें रखी थी। इनमें सशस्त्र बलों को हटाने, माओवादी संगठनों पर लगे प्रतिबंध हटाने और जेल में बंद उनके नेताओं की बिना शर्त रिहाई की मांग की थी।
और ये जो हमला हुआ है ये इसलिए ज़्यादा दुखद है क्योंकि 20 दिन पहले ही वहाँ बड़ी संख्या में नक्सलियों के होने की सूचना मिल गई थी। इसके बावजूद अगर उनको वहाँ से हटाने, भगाने या न्यूट्रलाइज करने की पुख्ता रणनीति हमारे ऑपरेशन में लगे हुए अधिकारी नहीं बना पाए तो ये एक बड़ी विफलता मानी जाएगी ऑपरेशन में लगे हुए अधिकारियों की भी और सरकार की भी। और <clears throat> पाँच बड़ी चूक बताई जा रही हैं ऑनलाइन पोर्टल्स पर। पहली ये कि केंद्र के वरिष्ठ सुरक्षा सलाहकार और सीआरपीएफ के पूर्व डीजीपी के विजय कुमार के अलावा मौजूदा आईजी ऑपरेशन नलिन प्रभात पिछले 20 दिनों से जगदलपुर, रायपुर और बीजापुर के क्षेत्रों में खुद मौजूद थे। इसके बावजूद इतनी बड़ी संख्या में जवानों का शहीद होना पूरी ऑपरेशनल प्लानिंग पर सवाल खड़े कर रहा है। नक्सल ऑपरेशन से जुड़े सूत्रों की माने तो इस तरह एक ही इलाके में बड़े अधिकारियों की मौजूदगी नक्सलियों को भी अलर्ट कर देती है। उन्हें बड़े अधिकारियों के लगातार मूवमेंट की भनक लग जाती है, जिसके अनुसार वो अपनी प्लानिंग करते हैं। बीजापुर नक्सली हमले में भी यही हुआ है। दूसरे, छत्तीसगढ़ के गोरिल्ला वारफेयर इलाकों में सुरक्षा बल लंबे समय तक एक ही रणनीति के साथ सफलता हासिल नहीं कर सकते। यहाँ पर किसी एक रणनीति पर सालों साल चलते रहना जवानों के लिए घातक साबित हुआ है। बड़े अधिकारियों का काम यही होता है कि वो रणनीतिक बदलाव करके नक्सल मूवमेंट को कमजोर करें। ऊपर से बनी इन रणनीतियों पर ग्राउंड में मौजूद अधिकारी अपने इलाके की टोपोग्राफी और डिमांड के हिसाब से ऑपरेशन प्लान करते हैं। लेकिन अगर लंबे समय तक रणनीति में बदलाव ना हो तो सुरक्षा बलों की मौजूदगी और बढ़ती जाती है। ऐसे में नक्सलियों को अपने अपने ऊपर होने वाले हमलों को गैस गैस करना आसान हो जाता है और जवानों की जान अक्सर देखा गया है कि जोखिम में पड़ जाती है। तीसरे, बीजापुर के इस नक्सली हमले से पहले अनआर्म्ड व्हीकल यूएवी या ड्रोन से मिली फोटो और वीडियो के आधार पर यहाँ ऑपरेशन प्लान किया गया था। लेकिन नक्सल ऑपरेशन के सूत्र बताते हैं कि 100-200 नक्सलियों का मूवमेंट दिखना आम बात है। इसे आप किसी ऑपरेशन को प्लान करने का इंटेलिजेंस इनपुट नहीं मान सकते।
और चौथे, लोकल लेवल पर नक्सली गुटों के साथ शामिल लोग सुरक्षा बलों के लिए किसी भी हथियार से बड़ा सहारा होते हैं। इन्हीं से मिली जानकारी के आधार पर पिन पॉइंट ऑपरेशन प्लान होते हैं। लेकिन पिछले कुछ सालों से नक्सल ऑपरेशन में शामिल अधिकारी वाहवाही लूटने के लिए सरेंडर करवाने पर ज़्यादा जोर देते हुए दिखाई दिए हैं। सरेंडर करने के बाद किसी नक्सली या मुखबिर से मिली जानकारी छह महीने से अधिक काम की नहीं होती। ऐसे में सुरक्षा बलों को अंदर से आने वाली सूचनाएं मिलना कम हो जाती हैं। और पांचवी, पांच तरह की अलग अलग फोर्सेस की ऐसे ऑपरेशन में मौजूदगी कमांड और कंट्रोल के लिए एक बड़ी चुनौती होती है। फायरिंग की सूरत में सभी अपने अपने प्रशिक्षण और बनावट के हिसाब से कार्रवाई करते हैं। ऐसे में यूनिफॉर्मिटी नहीं रह जाती। लेकिन दूसरी तरफ नक्सलियों की ट्रेनिंग और कमांड हमेशा एक जैसी रहती है। उनकी यूनिट कोई भी हो, लेकिन एक्शन के समय उनकी यूनिफॉर्मिटी कभी खराब नहीं होती। और जो इस नक्सली हमले का मास्टरमाइंड बताया गया है उसका नाम है माडवी हिड़मा। इस पर 25 लाख रुपए का इनाम घोषित था। अब इसकी भी सुरक्षा बल तलाशी कर रहे हैं, अभियान चल रहा है। और जो सूचना अभी मिल रही है वो ये है कि जो सुरक्षा बलों के जवान गायब हैं उनकी तलाश चल रही है। जो डेड बॉडीज़ हैं उनको रिकवर किया जा रहा है और ऑपरेशन अभी भी जारी है, गोलीबारी अभी भी जारी है। अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर भी करें। अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है या ज्वाइन नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, जो निःशुल्क है। ज्वाइन करने के लिए एक मामूली शुल्क है जो चैनल की आर्थिक मदद भी करता है, तो आप ज्वाइन भी कर सकते हैं। साथ में लगे बेल आइकॉन को ज़रूर दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।